मध्य प्रदेश के उज्जेन जिले में अखिल भारतिय मारवाडी महिला सम्मेलन समीती के तत्वा उधान में आगामी 4-5 जन्वरी 2020 को दो दिवसिये राष्ट्रिय इस्तर की ओध्योगिक मेला और राष्ट्रिय कार्या लइन बैठक इस्थानिय शर्मा परिसर में आयोजित की जाएगी अखिल भारतिय मारवाडी महिला सम्मेलन समीती महिलाओं का एक रजिस्टर्ट संगतन है जो मारवाडी समाज की महिलाओं यूवक यूतियों बुजुर्गों वबच्चों के साथ संपूर्ण भारत ही नहीं एशिया में समस्त जातियों समाजों के लिए संपुर्ण विकास हेतु कार्य रथें सरकारी निम्न सरकारी कार्य योजनाओं के साथ सयोग से जरुरत मंदों को विकास की धरा से जोडने का महत्वपुर्ण कार्य सम्मिलन द्वारा किया जाता है आयोजित पत्रकार वालता में राष्ट्रिय अध्यक्ष वीर बाला कासली वाल ने बताया कि राष्ट्र पिता महत्मा गांधी का सपना था स्वावलंबी करना लगू उद्योगों को बढ़ा कर सशक्त राष्ट को बनाना महिलाओं को स्वावलंबी बनाने हितू राष्ट्र इस्तर पर मध्य प्रदेश उज्जेन जिले में शर्मा परिसर में यह आयजन होने जा रहा है। हमें इसकी पहली क्रेस कांफरिंग्स हो है। जनवरी चार एक पांच को नगी यह आपर बहुत बदा रास्टी भीज़क मेला। महलाओं दवारा महलाओं के लिए एक बहुत बड़ा दलान यहां पर प्रेजन कर रहे हैं। जिससे सबको मार्केट मिले। तो पूरी राश्टी बहने यहां आएगी इसके पीछी का है पूरी राश्टी नुबर लोगो का रजिस्टर नूबर और संसा का रजिस्टर नूबर दोनों प्रेस नोट के इंदर आपको दिये हैं ताकि पाड़ दर्शिता से काम हों, महल विकास के लिए जब चलती है को गवर्मेंट की बहुत सारी योजनाई रखी है, जो रजिस्टर सर्फा को ही मिल सकती है, तो महलाओं को स्वावलम भी होने के लिए बहुत बड़ी मददगारों साबित होती है, इसी उद्वेशिक को हम देख रहे हमारा चैनल SW24 News, हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुलें